Hello dear students, welcome to AEC plus powered by advance engineering classes. मैं राम मनोहर आप सभी का स्वागत कर रहा हूं Reasoning के इस सेशन पे। आज की क्लास में हम सीखेंगे number analogy. Number analogy अभी जो सीरीज चल रही है Reasoning में, वो सारे क्वेश्चन हम लोग सॉल्व कर रहे हैं जो नंबर पर बेस्ड है, मतलब संख्याओं वाले क्वेश्चन, सारे टाइप यहां लिए गए हैं। तो लास्ट सेशन अभी जो हम लोगों ने सीखा था वो था नंबर सीरीज, कि भाई एक लॉजिक लगाकर अगली संख्या बताइए क्या आएगा। आज की क्लास में हम सीखेंगे number analogy. अब number analogy में पहले एक बेसिक देखिए, फिर मैं आपको कुछ क्वेश्चन सॉल्व कराता हूं। बेसिक कुछ ऐसा, number analogy में क्वेश्चन पूछने का तरीका कुछ ऐसे, चार लिख दिया जाए, नौ लिख दिया जाए, पच्चीस लिख दिया जाए, then what. जैसे ये एक क्वेश्चन ही समझिए, इस तरीके से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इसमें बच्चों को सबसे बड़ी दिक्कत ये होती है कि सर इसमें एक लॉजिक, दो लॉजिक, तीन लॉजिक, कई लॉजिक लग रहे हैं और ऑप्शन भी मैच हो रहा है। हम जो भी लॉजिक सोच रहे हैं ऑप्शन भी मैच हो रहा है, तो ये दिक्कत हो जाता है कि किस पर टिक लगाया जाए। अब ये डर बना रहता है कि अगर हम इस लॉजिक से टिक लगाते हैं तो बोर्ड कहीं दूसरे को आंसर राइट ना मान दे, तो दिक्कत यही हो जाती है। तो आइए सीखते हैं कि भाई किस तरीके से हमें अगर तीन चार लॉजिक भी लग रहे होंगे तो कौन से हमें प्रेफरेंस के अकॉर्डिंग कौन सा ऑप्शन टिक करना है। ठीक, देखिए जैसे पर्टिकुलर ये एक क्वेश्चन मैंने लिख दिया, अब इसी एक क्वेश्चन में देखिए कितने लॉजिक लग जाएंगे। जैसे पहला लॉजिक, पहला लॉजिक ये लग जाए कि क्लियर ये सारे स्क्वायर दिख रहे हैं। जैसे पहला नंबर दो का स्क्वायर है तो उससे अगली संख्या तीन का स्क्वायर है, और ये अगर देखिए तो पांच का स्क्वायर है, तो जाहिर सी बात है अगला स्क्वायर क्या होने वाला है, छह का स्क्वायर। भाई लॉजिक लगा लिया, दो से अगली संख्या तीन है तो पांच से अगली संख्या छह, और छह का स्क्वायर हो जाएगा दोस्तों छत्तीस, तो राइट आंसर हो जाएगा छत्तीस। और ये लग गया स्क्वायर के कॉन्सेप्ट से कि भाई हमने देखा सभी नंबर कुछ ना कुछ स्क्वायर हैं तो स्क्वायर का लॉजिक लगाया और थर्टी सिक्स आंसर बोल दिया। दूसरा दूसरा लॉजिक हम ये बोल सकते हैं कि चार का जो रिलेशन नौ के साथ है तो हम बोल सकते हैं कि चार में दो का गुणा कर दो और एक जोड़ दो, तो चार दूनी आठ और एक नौ बन जाएगा। तो सेम ऐसे ही हम लॉजिक लगा लें कि ये जो पच्चीस दिख रहा है तो पच्चीस में आप क्या करो, दो का गुणा कर लो और एक जोड़ दो, तो पच्चीस दो पचास और एक फिफ्टी वन हो जाएगा। तो राइट आंसर फिफ्टी वन हो गया। और इसमें लॉजिक क्या लगाए हमने, मल्टीप्लीकेशन का, मल्टीप्लीकेशन। तो दोस्तों दोनों राइट है यहां पर, पहला भी आंसर राइट है, दूसरा भी राइट है, तीसरा। अब जैसे ये भी तो बोल सकते हैं कि चार से नौ का जो रिलेशन है तो हमने यहां गैप देख लिया कि भाई पांच जोड़कर आप नौ बना लो, या इन दोनों के बीच में पांच का गैप है, चार में पांच जोड़ दो नौ आ जाएगा। तो ऐसे ही जरा बताइए पच्चीस, पच्चीस में अगर हम पांच जोड़ दें तो पच्चीस और पांच कितना हो जाए दोस्तों, तीस हो जाए। तो ये भी तो राइट आंसर है। और इसमें क्या लॉजिक लगा, एड का, या इसको बोल सकते हैं गैप।
इसको बोल सकते हैं गैप। गैप भाई प्लस का भी हो सकता है, माइनस का। तो सीधा सीधा यहाँ पर हमने लगाया जोड़ घटाने का गैप। और क्या लॉजिक लग सकता है? चौथा नंबर। तो चौथा नंबर ये भी लॉजिक लग सकता है दोस्तों कि ये मैं बोल सकता हूं कि दो प्राइम नंबर है और दो से अगली प्राइम नंबर, ठीक है, कि दो का स्क्वायर है और ये तीन का स्क्वायर है, तो मैं ये भी बोल सकता हूं दो के बाद next prime number, next prime number, अगला अभाज्य संख्या। प्राइम नंबर का ध्यान रखना है हमें भाई, दो है, तीन है, पांच है, सात है, ग्यारह है, ठीक है, तेरह है, सत्रह है, उन्नीस है, वो संख्या जो किसी के मल्टीपल नहीं होते हैं, एक या खुद के होंगे, किसी के मल्टीपल नहीं, अभाज्य संख्याएं कहलाती हैं। तो मैं बोल सकता हूं दो के बाद अगला प्राइम नंबर, तो यहां भी देखिए ये पांच है, पांच का स्क्वायर है, तो पांच के बाद अगला प्राइम नंबर मैं बोल सकता हूं सात का स्क्वायर लगाओ भाई, नेक्स्ट प्राइम नंबर, और सात का स्क्वायर लगाएंगे तो 49 बन जाएगा आंसर, और ये भी राइट है। और ये जो आंसर बन रहा है ये बन रहा है प्राइम नंबर के लॉजिक से। तो दोस्तों पर्टिकुलर इस एक क्वेश्चन में जरा देखो, चार आंसर आ गए, चार लॉजिक लग गए, एक आध लॉजिक तो अभी और हो सकता है लग जाए, ठीक। बट बेसिक में अगर आप सोचो, मान लो अब यही चारों आंसर मैं रख दूं, 36 भी रख दूं, इक्यावन भी रख दूं, 30 भी रख दूं, 49 भी रख दूं, पर्टिकुलर इस क्वेश्चन के यही चारों आंसर रख दिए जाएं, तब ये दिक्कत हो जाएगा कि भाई साहब अब किस पे टिक लगाया जाए। अगर मैं इस पर टिक लगाता हूं तो कहीं बोर्ड इसको ना राइट बोल दे, अगर मैं इसको टिक लगाता हूं तो कहीं बोर्ड इसको ना राइट बोल दे। तो यही दिक्कत होता है स्टूडेंट के सामने ये number analogy में कि किस पर हम टिक लगाएं, सारे आंसर मैच कर रहे हैं तो भाई संदेह किस पर हमारा जा रहा है कि भाई इस पे टिक लगाएं, इस पे टिक, तो कैसे इसको खत्म करें। तो खत्म करने का तरीका मैं आपको बता रहा हूं दोस्तों कि अगर एक ही क्वेश्चन में ऐसे मल्टीपल लॉजिक लग रहे हो तो एक प्रेफरेंस, एक प्रेफरेंस काम आएगा। प्रेफरेंस मतलब एक सीक्वेंस, एक क्रम। सीधा सीधा बताऊं, क्रम का आप ध्यान रखिएगा। कैसा क्रम? इस क्रम में पहला नंबर हमेशा आता है प्राइम नंबर का। प्राइम नंबर का लॉजिक होता है टॉप में। फिर दूसरा होता है भाई स्क्वायर, स्क्वायर और क्यूब। तीसरा जो लॉजिक होता है फिर स्क्वायर क्यूब के बाद मल्टीप्लिकेशन, मल्टीप्लिकेशन, मल्टीप्लिकेशन के बाद जो सीक्वेंस आता है वो आता है भाई डिवाइड का, और डिवाइड के बाद फिर आता है दोस्तों जोड़ या घटाने का, मतलब इसको बोल दिया जाए भाई गैप। गैप या तो प्लस से आगे बढ़ रहा होगा या तो माइनस से आगे बढ़ रहा होगा, प्लस माइनस का। फिर सिक्स्थ नंबर में आता है दोस्तों, इसको बोलते हैं इलॉजिकल, Illogical approach, illogical approach, illogical का अप्रोच का मतलब कुछ भी, ठीक है। अभी मैं आपको इलॉजिकल भी समझा देता हूं कि क्या है इलॉजिकल। तो दोस्तों प्राइम नंबर का तो भाई आपको समझ में आ गया ना, प्राइम नंबर एकदम टॉप में, अभाज्य संख्या का लॉजिक, अभाज्य संख्या वाला लॉजिक जो लगाओगे वो सबसे टॉप में रहेगा। कि जैसे देखिए अभी पिछले क्वेश्चन में आपने इतने सारे लॉजिक लगाए कि अब प्राइम नंबर के लॉजिक से क्या आंसर आ रहा है 49, तो अगर मैं ये चारों आंसर रख दूं तो राइट आंसर होगा 49, क्योंकि 49 प्राइम नंबर से आया, प्राइम नंबर की प्रायोरिटी सबसे टॉप में होती है, ठीक। अब मान लीजिए प्राइम नंबर वाला ना हो, अब मान लीजिए प्राइम नंबर वाला ना हो तो फिर आता है स्क्वायर क्यूब, और स्क्वायर क्यूब में भी फर्स्ट नंबर आता है भाई क्यूब का, सेकंड नंबर आता है भाई स्क्वायर का, ठीक। स्क्वायर क्यूब का लॉजिक आता है भाई, तो जरा देखो स्क्वायर क्यूब का लॉजिक, तो क्यूब का तो है ही नहीं, तो अगर 49 नहीं है तो अगला प्रेफरेंस जाएगा 36, 36 जो स्क्वायर के लॉजिक से आया है, ठीक, सेकंड नंबर। तो फर्स्ट प्रायोरिटी के अकॉर्डिंग ये, सेकंड ये, थर्ड नंबर में आते हैं मल्टीप्लिकेशन एंड फोर्थ नंबर में आते हैं फिर ये। हालांकि इसमें आपको ये लॉजिकल लगा नहीं तो इलॉजिकल मैं आपको अलग से बता देता हूं। तो अभाज्य संख्या वाला अगर कोई लॉजिक लग रहा है तो सबसे पहले आप उसी पे टिक लगाइए, बिल्कुल वन मार्क्स मिलेगा। और अगर स्क्वायर क्यूब आ रहे हैं तो पहला प्रेफरेंस होता है क्यूब का, दूसरा होता है फिर स्क्वायर का। मल्टीप्लिकेशन भी दो तरीके से, अगर कोई डायरेक्ट मल्टीप्लाई हो रहा है, डायरेक्ट मल्टीप्लाई, डायरेक्ट मल्टीप्लिकेशन हो रहा है, ठीक है, मतलब सीधा सीधा गुणा हो रहा है, ना कुछ जोड़ना पड़ रहा है ना कुछ घटाना पड़ रहा है, सीधा गुणा कि भाई तीन के आगे लिखा है भाई इक्कीस तो तीन सात इक्कीस, अगर तीन के बाद मैं लिख दूं बाईस तो आप बोलोगे तीन सात इक्कीस, सात का गुणा कर लो एक जोड़ लो, तो जोड़ना कुछ ना पड़े, सीधा सीधा गुणा कर लो, तो ये कहलाता है डायरेक्ट मल्टीप्लिकेशन। और दूसरा होता है भाई कि किसी को आप गुणा करो और फिर कुछ जोड़ो और घटाओ, तो ये होता है भाई इसको मान लो इनडायरेक्ट या ऐसा अप्रोच, इसमें कुछ जोड़ना घटाना नहीं पड़ेगा। तो जब मल्टीप्लिकेशन का लॉजिक लगेगा तो ऐसे प्रेफरेंस में ये पहले आएंगे, ये दूसरे नंबर में। अगर डायरेक्ट मल्टीप्लिकेशन का लॉजिक लग रहा है और कोई संख्या आप गुणा करके कुछ जोड़ घटा रहे हो तो पहला सीक्वेंस इस पर रहेगा, दूसरा इस पर रहेगा। उसके बाद आता है दोस्तों डिवाइड, डिवाइड के बाद फिर बनता है गैप, और गैप के बाद लास्ट में बनता है इलॉजिकल अप्रोच। इलॉजिकल अप्रोच का मतलब कि क्वेश्चन ऐसे लिख दिया जाए तीन छह एक, इसका रिलेशन अगर दस से है तो पांच तीन दो क्या होगा? तो इलॉजिकल अप्रोच का मतलब भाई जैसे मैंने देखो छह तीन आठ, छह सात आठ नौ और एक दस, सबको जोड़ के दस बना दिया, तो पांच तीन आठ नौ दस लिख दो, यह होता है इलॉजिकल अप्रोच। जैसे वन वन का जो रिलेशन है वन जीरो वन से सेम यही रिलेशन बताइए एट सेवन का किससे होगा। तो सिंपल सा हमने लॉजिक ये देखा कि डबल वन है और डबल वन से इसका रिलेशन क्या है, तो भाई सीधा है डबल वन के बीच में जीरो लगा दिया, तो ये कहलाता है इलॉजिकल, मतलब कुछ भी लॉजिक लगा दिया आपने कि भाई इन तीनों को आपने गुणा करके बना दिया, इन तीनों को आपने जोड़ के बना दिया, ये इलॉजिकल कहलाते हैं। जैसे डबल वन दिख रहा है इनके बीच में जीरो लगा दिया, तो हम भी एट सेवन के बीच में जीरो लगा देंगे, तो ये सब कहलाते हैं इलॉजिकल। इलॉजिकल का मतलब कुछ भी, इन नंबरों में जो आपको दिखाई दे कुछ भी लॉजिक लगा लो, ठीक ना इसमें स्क्वायर काम आएगा, ना क्यूब काम आएगा, ना जोड़ ना घटाना, बस इन्हीं नंबरों में आप एनीथिंग जो भी आप कर सकते हो कर लो। तो दोस्तों ध्यान रखिएगा, number analogy में हमें बस इसी प्रेफरेंस का ध्यान रखना है, इसी सीक्वेंस के आधार पर अब चलते हैं कुछ क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। तो ये हो गया एक बेसिक, इस बेसिक को अच्छे से आप समझिए, नोट कीजिए और देखिए क्वेश्चंस। ये रहा आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। कहता है जो रिलेशन 21 का 3 के साथ है वही रिलेशन 5 7 4 का किसके साथ होगा। अरे भाई सीधा सीधा दिख रहा है, सीधा सीधा। अब इसमें देखिए बच्चे क्या करते हैं, बच्चे क्या करते हैं सर दो और एक तीन दिख गया, अभी जो मैंने इलॉजिकल बताया, सर दो और एक तीन दिख गया तो हम भी सबको जोड़ देते हैं, ठीक है, सात और पांच बारह, तेरह चौदह पंद्रह सोलह, तो सबको जोड़ दिया तो कितना आंसर आ गया सोलह। लेकिन ये सोलह किस लॉजिक से आया, इलॉजिकल, इलॉजिकल अप्रोच। लेकिन अच्छी बात है कि सोलह ऑप्शन में नहीं है, ठीक। फिर दूसरा तरीका कि हमने भाई इसमें सात का डिवाइड कर दो भाई, या तो ऐसे कर सकते हो कि तीन सात इक्कीस, या तो इस पे आप जा सकते हो कि डिवाइड बाय सेवन। अगर इक्कीस से मैं जाता हूं तो सात का भाग लगा रहा हूं, आंसर सेम आएगा। जब कभी ऐसा सिचुएशन होता है सेम चलेगा, ठीक है, चाहे आप मल्टीप्लीकेशन से जाओ चाहे डिवाइड से, आंसर सेम, लेकिन प्रेफरेंस से पहले ये आते हैं फिर ये आते हैं। अब जरा बताइए, तो यहां पे एक ऐसी संख्या होगा जिसमें मैं मल्टीप्लाई सात का कर रहा हूंगा, ठीक है, तो आ रहा होगा पांच सात चार। तो जरा बताइए ये संख्या चार ऑप्शन में किसमें सात का गुणा कर दूं, तो अगर मैं इसमें करता हूं तो सात तीन इक्कीस, इकाई अंक मुझे चार चाहिए, तो यहां इक्कीस सात दो चौदह यहां बन रहा है, सात सात उनचास नहीं बनेगा, सात त्रिक इक्कीस नहीं बनेगा। तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी कि अगर आप यहाँ पे बयासी रख दें और बयासी में सात का गुणा कर दें तो बन जाएगा ये, और या फिर इसमें आप सात का डिवाइड कर दें तो बन जाएगा ये। तो राइट आंसर यहाँ मल्टीप्लीकेशन से हमें मिलेगा या डिवाइड से मिलेगा 82, दोनों में सेम आंसर, दोनों में सेम आंसर। आइए देखिए अगला क्वेश्चन जैसे है ये कहता है 18 का जो रिलेशन 30 के साथ है वही 36 का किसके साथ है। तो आइए जरा प्रैक्टिस में हम ये करते हैं कि भाई क्या क्या लॉजिक हम इसमें सोच सकते हैं, क्या क्या लॉजिक हम इसमें सोच सकते हैं। पहला लॉजिक मुझे क्लियर कट दिख रहा है, यहां पे गैप, क्लियर कट गैप दिख रहा है कि गैप कितने का भाई, 12 में 18 में कितना जोड़ दूं 30 हो जाए, तो आप कहेंगे सर 18 प्लस 12 इक्वल टू मैं 30 बना देता हूं, ठीक है, गैप कर दिया। तो 36 में भी 12 जोड़ दो, तो 36 प्लस 12, 6 और 2 8, 3 और 1 4, तो ये आ गया 48। और अच्छी बात है 48 ऑप्शन में नहीं है, अगर होता भी तो भी हम समझते भाई किस पे टिक लगाएंगे। तो ये एक गैप से आंसर रेडी हो गया 48। और जरा देखिए कुछ लॉजिक और देखते हैं भाई कुछ लॉजिक। 18 18 2 36, मल्टीप्लीकेशन, मल्टीप्लीकेशन का लॉजिक लगाते हैं कि भाई 18 में अगर मैं 18 से मुझे 30 बनाना है तो 18 2 36 और 36 में 6 घटा लो, तो ये लॉजिक बन गया, ठीक है, 18 से 36 बनाने का। तो हम भी क्या करते हैं कि 36 में 2 का गुणा 72 और 6 घटा लो, तो ये हो जाएगा दोस्तों 66। तो ये भी एक आंसर है और अच्छी बात है ये टैली भी कर रहा है, ठीक। तो दो लॉजिक लग रहे हैं, एक गैप से 48 आ रहा है और एक 66 आ रहा है। अच्छी बात है कि ऑप्शन में एक टैली, दोनों होता तो कोई दिक्कत नहीं, हम प्रेफरेंस लगा लेते। और जरा सोचिए क्या लॉजिक लगा सकते हैं। तो और अगर लॉजिक लगाना है तो और भी कुछ कीजिए भाई जिससे ये लॉजिक बन जाए कि ये भाई ये तो किसी का स्क्वायर दिख रहा है लेकिन इसमें किसी का स्क्वायर है ही नहीं, तो स्क्वायर का लॉजिक तो अब बन नहीं पा रहा भाई। इधर तो स्क्वायर है लेकिन इधर अगर बन जाए तो शायद स्क्वायर का बनता। तो दो ही लॉजिक यहां पर मैच हो रहे हैं और एक आंसर भी हमारा टैली कर रहा है। और अगर 48 भी होता, 48 भी होता ऑप्शन में तो मल्टीप्लिकेशन की रेंज आती है सीक्वेंस में पहले, बाद में आता है गैप का। तो राइट आंसर यहां हम 66 ही चुनते, राइट आंसर 66 ही चुनते। अगर आप इसमें स्क्वायर क्यूब का कुछ लॉजिक लगा रहे हो तो प्रेफरेंस में फिर उसका हो जाएगा प्रायोरिटी। और अगर इसमें प्राइम नंबर, प्राइम नंबर तो देखो कोई है ही नहीं, ठीक है, तो राइट आंसर होगा 66। आइए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। कहता है 17 का जो रिलेशन 52 के साथ है सेम वही रिलेशन एक का किसके साथ है बताओ। और ये क्लियर क्लियर दिख रहा है भाई कि 17 में आप मल्टीप्लाई कर दो, 17 34 51, प्लस एक, तीन का गुणा करके एक जोड़ दो, तो यहाँ पे भी आप तीन का गुणा करके एक जोड़ दो तो ये कितना हो जाएगा दोस्तों, चार। तो एक आंसर तो हमारा आ गया भाई चार। और कोई लॉजिक लग सकता है क्या? और कोई लॉजिक लग सकता है क्या? अगर मैं देखूं ये चार का स्क्वायर है उससे एक कम, तो ये तो भाई नहीं बन पाएगा, एक कम करूं तो मतलब दो लाना पड़े, नहीं। और कुछ देखूं इलॉजिकल अप्रोच, सात और एक आठ हो जाएगा, पांच दो सात हो जाएगा, तो यहां तो ऐसा कुछ बनेगा ही नहीं, ठीक है। तो एक ही लॉजिक यहां पर अगर देखा जाए तो सत्रह का भाई तीन से गुणा कर दो, एक जोड़ दो, तो एक में तीन का गुणा करके एक जोड़ दो, तो राइट आंसर यहां आपको मिल रहा है फोर, और ये हो जाएगा राइट आंसर फोर। चलिए और भी क्वेश्चन है दोस्तों, सारे क्वेश्चंस लिए गए हैं, आइए सीखते हैं समझते हैं। कहता है तीन का जो रिलेशन 243 के साथ है, सेम वही रिलेशन पांच का किसके साथ होगा। अब जरा देखिए, क्या तीन और 243 का रिलेशन समझिए, और ये तो स्क्वायर के ऊपर ही जा रहा है भाई। देखिए तीन की पावर में अगर मैं पांच लगा दूं, ठीक है, तीन गुड़े तीन गुड़े तीन गुड़े तीन गुड़े तीन, तो ये हो जाएगा भाई नौ, ये हो जाएगा नौ और ये तीन, नौ नौ एट्टी वन, एट्टी वन में तीन का मल्टीप्लाई, तो ये देखिए तीन की पावर फाइव होता है ये। और अगर ये पावर की बात है तो डायरेक्ट अब प्राइम नंबर का सोचो, क्योंकि इसमें अगर गैप का लॉजिक लग रहा होगा, गुणा का लॉजिक लग रहा होगा, तो भाई मान्य यही है। और सिंपल इसमें बन रहा है भाई तीन की पावर पांच कर दो तो ये बन जाएगा। तो ऐसे ही अगर हम पांच की पावर पांच कर दें तो पांच की पावर पांच तो भाई हजारों में आएगा, पांच की पावर पांच ये नहीं, ये नहीं, ये नहीं, तो राइट आंसर होगा इकतीस पच्चीस, इकतीस पच्चीस इज द राइट आंसर. इसमें पहले ही पावर में लग गया भाई, तीन की पावर पांच ये होता है तो पांच की पावर पांच राइट आंसर। अगला क्वेश्चन, इसमें भी जरा देखिए, बीस का जो रिलेशन इनसे है सेम वही रिलेशन किसके साथ होगा, किसके साथ होगा। तो जरा देखिए इसमें कई लॉजिक हम लगा सकते हैं। एक तो इलॉजिकल अप्रोच ऐसे लगा सकते हैं, इलॉजिकल अप्रोच ऐसे लगा सकते हैं कि सर इन दोनों में अगर मैं इन दोनों को जोड़ लेता हूं तो जोड़ लेता हूं तो कितना हो जाएगा भाई दो, इन दोनों को जोड़ लेता हूं तो दो, तो दोनों तरफ अगर मैं जोड़ रहा हूं, ये इलॉजिकल अप्रोच है, इनका नंबर आता है सबसे लास्ट में, लेकिन देखते चलो कि क्या क्या लॉजिक लगा सकते हैं भाई। तो ऐसे ही इनको जोड़ो तो कितना हो जाएगा भाई वन जीरो टू, इन सबको जोड़ूंगा तो कितना होगा तीन, तो कोई ऐसा नंबर है जोड़ने पर तीन आए, नौ चार तेरह, मतलब जोड़ते चलो तेरह आ जाएगा, तेरह में भी चलो इनको जोड़ लोगे तेरह आएगा, फिर जोड़ो को जोड़ोगे तो चार आएगा, पांच दो सात आएगा, छह और एक सात आ जाएगा, आठ दो सोलह सत्रह, सत्रह और एक आठ आ जाएगा, तो आ ही नहीं रहा बराबर। तो ये एक लॉजिक है, बट अच्छी बात है किसी ऑप्शन में टैली नहीं हो पा रहे हैं। ठीक है, अगर कोई ऐसा ऑप्शन होता कि उनको जोड़ने पर तीन आए तो वो भी बिल्कुल राइट आंसर है। तो ये एक लॉजिक हो गया भाई। दूसरा लॉजिक, दूसरा लॉजिक मैं ऐसे कह सकता हूं कि ग्यारह का डबल कर दो बाईस और दो कम कर दो, ग्यारह दूनी बाईस, दो कम कर दो, तो यहां भी कोई ऐसा नंबर होगा जिसमें हम दो का गुणा करके दो घटा रहे होंगे तो ये आ रहा होगा, तो मतलब हमें एक सौ चार चाहिए। तो कौन सी संख्या में हम दो का डबल कर दे एक सौ चार हो जाए, तो बावन दूनी बावन का डबल होता है भाई एक सौ चार, और दो कम कर देंगे तो एक सौ दो बिल्कुल बन जाएगा। तो राइट आंसर हमें मिल चुका है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं भाई। क्वेश्चन नंबर सिक्स कहता है कि बयालीस का जो रिलेशन बीस के साथ है वही रिलेशन चौंसठ का किसके साथ होगा, किसके साथ होगा। तो आइए देखो, समझते हैं दोस्तों। देखिए सीधा सीधा है भाई, फिर से वही लॉजिक लग जाएगा, दोनों लग जाएंगे, चाहे आप ऐसे मल्टीप्लाई करके देख लीजिए, बीस दो चालीस तो बयालीस, चाहे आप डिवाइड बाय टू कर लीजिए तो इसको आधा कर देंगे तो ये हो जाएगा इक्कीस। ठीक है, इसको आधा करके फिर एक कम कर देंगे तो ये भी लग जाएगा, डिवाइड बाय टू इक्कीस और एक माइनस कर दो। तो दोनों तरीके से देखते हैं दोस्तों। तो यहां से हमें चलना है दो का गुणा करके प्लस टू, तो दो का गुणा करके प्लस टू कौन सा होगा भाई, बत्तीस दूनी चौसठ और तैतीस दूनी, तो अगर हम तैतीस का डबल करेंगे तो छह और छह और प्लस टू करेंगे, ये तो भाई ज्यादा जा रहा है, इकतीस दूनी इकतीस का डबल कर लो तो ये हो जाएगा भाई बासठ, और बासठ का डबल कर लेंगे तो ये टैली हो जाएगा चौसठ। ठीक है, तो एक तो चलो यह मैच हो गया इकतीस। दूसरा नंबर, इसको अगर हम आधा कर दें, आधा करेंगे कितना हो जाएगा भाई तीन और ये एक हो जाएगा, और फिर माइनस वन करेंगे तो कितना आ जाएगा भाई, माइनस वन भी तो किया गया था ना, तो ये हो जाएगा तीस। ठीक है, ये हो गया आधा, नहीं भाई ये होगा ना आधा, फिर एक कम करोगे तो फिर भी आएगा इकतीस, फिर भी आएगा इकतीस। तो आप कैसे भी चलिए, जब कभी भी इस तरीके से प्रोसेस होते हैं तो आंसर सेम टैली करते हैं भाई। इसका आधा करोगे बत्तीस, अब बत्तीस में से एक कम करोगे तो इकतीस ही होगा।
और या फिर इकतीस का डबल करोगे तो कितना हो जाएगा भाई बासठ, और बासठ में फिर दो जोड़ोगे तो वही आएगा चौसठ। तो हर हाल में ऐसे पिछला क्वेश्चन भी बनाया था, जब कभी भी ऐसे लॉजिक चलते हैं तो एक ही आंसर टैली होता है। अगर दो अलग अलग आंसर टैली होते तो पहला प्रेफरेंस हमें मल्टीप्लिकेशन पर होता और दूसरा होता है डिवाइड पर। चलिए नेक्स्ट, ये भी क्लियर कट दिख रहा है भाई, वन टू वन का जो रिलेशन वन टू के साथ है वही ट्वेंटी फाइव का किसके साथ होगा, और क्लियर हमको दिख रहा है वन टू वन, ये वन टू वन तो क्लियर दिख रहा है इलेवन का स्क्वायर, और ये तो भाई सीधे सीधे बारह, ठीक है, उससे एक ज्यादा, तो ऐसा ही बोल सकता हूं ये पांच का स्क्वायर है तो पांच से एक ज्यादा कितना भाई छह, और छह ऑप्शन में भी है और स्क्वायर वाले लॉजिक भी है। अगर इसको कोई ब्रेक कर सकता है तो वो है प्राइम नंबर। क्या कोई प्राइम नंबर का लॉजिक लग रहा है? तो ग्यारह तो प्राइम नंबर है, लेकिन ये प्राइम नंबर नहीं है, तो प्राइम नंबर का लॉजिक नहीं लगेगा। तो राइट आंसर यहां पर आपका छह ही टैली होगा, राइट आंसर आपका यहां पर छह ही टैली होगा। क्लियर है? राइट आंसर छह। चलिए दोस्तों अगला जो क्वेश्चन है ये भी बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है। छह का रिलेशन, छह का रिलेशन टू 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 से है, तो बताइए सेवन का रिलेशन किससे होगा? और छह से आप दो सौ बाईस बना सकते हो। बहुत से बच्चे ऐसे करते हैं, इसको भी एनालॉजिकल अप्रोच से देखते हैं। एनालॉजिकल अप्रोच से कैसे देखते हैं कि यहां पर है टू टू टू, तो इन सबको जोड़ दो तो दो दो चार और दो छह बन जाएगा। तो यहां भी ऐसा नंबर होगा, यहां भी ऐसा कोई नंबर होगा जिनमें सबको जोड़ दूं तो सात बन जाए। भाई ऐसे कुछ भी लिख दो, तीन लिख दूं मैं, ठीक है, दो लिख दूं, तीन दो पांच छह सात, या दो तीन दो चार और एक पांच दो सात, तो ऐसे कुछ भी हो सकता है। तो जरा जोड़ो, पांच तीन आठ नहीं बनेगा, चार नहीं बनेगा, नहीं बनेगा, नहीं बनेगा। फिलहाल ये एक लॉजिक है, लेकिन ये इलॉजिकल अप्रोच के अंदर आते हैं, ठीक है। अच्छा है कोई ऑप्शन है नहीं, होता भी तो कोई दिक्कत नहीं। जरा देखिए ध्यान से, दूसरा लॉजिक क्या लगेगा कि भाई सीधा सीधा ये कनेक्ट हो रहा है कि छह का क्यूब, छह का क्यूब होता है दो सौ सोलह, और यही छह अगर आप जोड़ दो तो क्या यही नहीं बन जाएगा? और ये क्यूब का लॉजिक लग गया, क्यूब को कौन ब्रेक कर सकता है? प्राइम नंबर। तो ये हो जाएगा भाई सात का क्यूब थ्री फोर्टी थ्री, और इसी में सेवन ऐड कर दीजिए तो क्या बन जाएगा थ्री फिफ्टी। तो three fifty is the right answer, three fifty is the right answer. और क्यूब का लॉजिक लग चुका है तो अब सिर्फ प्राइम नंबर सोचो, और यहां कोई प्राइम नंबर ये लोग तो देखो है नहीं, तो इसलिए राइट आंसर तीन सौ पचास ही होगा।
चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन भी अच्छा है दोस्तों। 26 का जो रिलेशन 5 के साथ है वही रिलेशन 65 और क्वेश्चन मार्क के साथ ढूंढना है। अब तो ये सीधा सीधा लॉजिक लग रहा है कि पहला लॉजिक ये लग रहा है दोस्तों, भाई देखो 26 है ये 5 है, तो मैं ऐसे बोल सकता हूं कि 5 5 25, 5 5 25 और एक 26। तो यहां भी बताओ कौन सा नंबर होगा, यहां पर होगा 8, ठीक है, 5 का गुणा कर लें तो किसी का गुणा करके एक जोड़ेंगे, तो यहां पर जरा बताओ छह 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 पंचे तीस, सात पांच पैंतीस, आठ पंचे चालीस, नौ पना पैंतालीस, नहीं बनेगा। तो इस लॉजिक से तो देखो नहीं बन पाएगा। दूसरा कुछ और ढूंढते हैं, ये 5 है तो ये 5 का स्क्वायर प्लस 1 है, और ये कितना है भाई, ये है भाई 8 का स्क्वायर प्लस 1। तो अगर ये 8 हो जाए तो 8 का स्क्वायर प्लस 1, और इस पर तो देखो टैली भी कर रहा है, इस पर टैली भी कर रहा है, ठीक है। तो ये जो मल्टीप्लीकेशन का सोच रहे थे कि भाई 5 से 5 टाइम जा रहा है, एक जोड़ दो घटा दो, तो उस तरीके से 8 बन, उस तरीके से कोई सीक्वेंस मैच नहीं हो रहा था, लेकिन यहां पर मैच हो गया स्क्वायर का कॉन्सेप्ट। चलिए अगला जो क्वेश्चन है ये भी अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों। देखिए 25 का जो रिलेशन 125 के साथ है, तो आइए पहले इसका रिलेशन समझ लेते हैं। तो 36 का किसके साथ, पहला जो लॉजिक लगेगा सीधा सीधा मैं यहां पे लगाया कि भाई 25 में 25 पंचे 125, सीधा सीधा 25 का 5 टाइम, तो 36 में भी हम 5 का गुणा कर देते हैं, 6 5 30, 180। तो ये एक आंसर तैयार हो गया किससे, मल्टीप्लिकेशन से, किससे, मल्टीप्लिकेशन से। दूसरा जो लॉजिक लगेगा कि भाई 25 को मैं बोल सकता हूं 5 का स्क्वायर, इसको मैं बोल सकता हूं 5 का क्यूब, ये भी किसी का स्क्वायर है, ये 6 का स्क्वायर है, तो 6 का क्यूब कितना हो जाएगा 216। तो अगर इसमें स्क्वायर क्यूब का लॉजिक लग गया तो ये तो ऑप्शन में भी देखो अच्छी बात है, ऑप्शन में भी है 180। तो बच्चे अब यहीं पर दिक्कत होना शुरू हो जाता है कि सर हमने ये लॉजिक देखा डायरेक्ट 180 भी मिल गया, टिक कर दिए, और अगर आंसर की आई और ये 180 गलत हो गया तो बच्चे यहीं डिस्टर्ब कि हमारी क्या गलती, हमने क्या लॉजिक गलत लगाया। तो दोस्तों इस प्रकार के analogy वाले क्वेश्चनों में जरा प्रेफरेंस को आप ध्यान में रखिएगा, ठीक है, प्रेफरेंस को आप ध्यान में रखिएगा। तो राइट आंसर यहां होगा 216, राइट आंसर होगा यहां पर 216। Option number C is the right answer.